मध्यप्रदेश में गणेशोत्सव को लेकर गृह विभाग ने नई गाइडलाइंस जारी कर दी है, जिसके तहत 30 बाय 45 फीट के पंडाल बनाए जा सकेंगे, लेकिन ऐसी जगह बनाने की अनुमति नहीं होगी जहां कम जगह या सड़क संकरी हो। गणेश मूर्ति के विसर्जन में अधिकतम 10 लोग ही शामिल हो सकेंगे। इसके अलावा नाइट कर्फ्यू समेत अन्य प्रतिबंध भी जारी रहेंगे। वहीं धार्मिक और सामाजिक जुलूस या चल समारोह नहीं निकाले जाएंगे। प्रदेश के कलेक्टर्स को गाइडलाइन का सख्ती से पालन करवाने के लिए कहा गया है। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर राजेश राजौरा ने आदेश जारी किया है। नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा, यानी कि रात 11 से सुबह 6 बजे तक नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। हालांकि सख्ती होने के कारण देर रात तक बाजार खुल रहे हैं।
मध्यप्रदेश में गृह विभाग ने गणेश उत्सव को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी है। गाइडलाइन के मुताबिक 30 बाई 45 का पंडाल रह सकता है। गणेश विसर्जन के दौरान 10 लोग शामिल हो सकते हैं। उसके बाद पहले की तरह चल समारोह इस बार या जुलूस नहीं निकाले जाएंगे। और मूर्तियों को लेकर भी स्पष्ट किया गया है कि 6 फीट तक की मूर्तियां ही सिर्फ पंडाल में बिठा ली जा सकती हैं। इस वक्त मैं एक मूर्ति का, जहां पर मूर्ति बनाई जाती है, वहां पर मौजूद हूं और आप देख सकते हैं कि यहां पर जो मूर्तियां हैं 6 फीट से कम ही हैं। कहीं ना कहीं जो गाइडलाइन आई है उसके मुताबिक ही यहाँ मूर्तियाँ बनाई गई हैं, लेकिन गाइडलाइन देरी से आने के चलते कहीं ना कहीं मूर्तिकारों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा है, क्योंकि अभी तक बुकिंग काफ़ी कम हुई है। पिछले सालों के मुकाबले ना के बराबर बुकिंग हुई है, उन्हें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है। और ऐसे में मूर्तिकार भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। गाइडलाइन आखिरकार आ गई है, किस तरीके से आप देखते हैं?
सर गाइडलाइन तो आ गई है, लेकिन अभी तक हमारा जो पिछले बार की तरह होता था वैसा कुछ भी नहीं है। मतलब गणेश जी हमारे आधे से ज़्यादा बुकिंग हो जाती थी, इस बार तो मतलब दो चार ही पीस बुक हुए हैं। बाकी हाइट का तो ऐसा है सर कि आप पंडालों की हाइट तो बढ़ा दी गई है, लेकिन मूर्ति की हाइट अभी भी वहीं के वहीं है। तो मेरा सर, सरकार से ये अनुरोध है कि मूर्ति की हाइट को बढ़ाना चाहिए, क्योंकि हमारा पिछले बार का ही आठ फीट, दस फीट, नौ फीट पिछले बार के ही गणेश जी हैं, हमने तो इस बार बनाए भी नहीं। तो सरकार से हमारा यही है कि मतलब हाइट का थोड़ा वो करें तो हमारा वो माल निकल सके।
अनुमान कितना है, कितना नुकसान आपका हुआ है कोरोना के चलते, जो नई गाइडलाइन आई है उसके चलते आपको कितना नुकसान हुआ? पिछले सालों के मुकाबले जितना आपका बिजनेस होता था इस साल कितना हुआ?
सर पिछले बार भी हमें काफ़ी नुकसान हुआ, पिछले बार भी हमारा दो से ढाई लाख रुपए का नुकसान हुआ, और इस बार भी सर हमें बहुत नुकसान है, बहुत बहुत नुकसान है, क्योंकि हम कलकत्ता से कारीगर ला के सर काम करवाते हैं। बस ये सर हमारा चल रहा है काम।
कलकत्ता से बुलाकर कारीगर बुलाते हैं कहीं ना कहीं, लेकिन कोरोना के चलते जो नई गाइडलाइन आई है, नियम आई है, उसके चलते काफ़ी इन लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। उनका कहना है कि जो मूर्ति के साइज़ है वो बढ़ाया जाना चाहिए, लेकिन कोरोना अभी गया नहीं है, यही कारण है कि गाइडलाइन में थोड़ी सख्ती दिखाई गई है। कैमरा पर्सन विजय सेजकर के साथ आकर्ष शर्मा, Bansal News.